अस्सलाम स्टूडेंट्स, मेरा नाम Muneeb रहमान और amino acid metabolism का ये मेरा दूसरा लेक्चर होगा, जिसमें मैं आपको most important topic of Pharm D biochemistry, जिसका नाम है urea cycle. Urea cycle काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो जाते हैं, urea cycle आता तो है, ठीक है, क्वेश्चन सॉल्व भी कर लेते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा क्वेश्चन इस तरह के होते हैं, वो पूछते हैं स्टूडेंट्स के स्ट्रक्चर्स बनाना लाजमी है। तो अभी से मैं बता देता हूँ स्ट्रक्चर्स, मैं भी आपको इस वीडियो में स्ट्रक्चर्स के साथ ही समझाऊंगा urea cycle. So structure is mandatory, ठीक है, हर एक के लिए, हर साइकिल के लिए मैंडेटरी है। और साइकिल जो है वो साइकिल यूजली इस तरह होता है, इस फॉर्म में होता है, ठीक है, एक प्रीकर्सर से वो पूरा साइकिल चलता है। अब आप पे डिपेंड करते हैं वो आप साइकिल जो है उस पर स्ट्रक्चर ना बनाएं, लेकिन उसके आ, आप आगे जो है रिएक्शन लिख लें या एक्सप्लेनेशन ऑफ साइकिल, उसके अंदर आप सारे स्ट्रक्चर्स बना लें लाइन वाइज, वो ज़्यादा सही रहेगा, या आप साइकिल के अंदर ही सारे स्ट्रक्चर बना दें, कंजस्टेड होता है, लेकिन अगर आप वो कर सकते हैं तो वो ज़्यादा बेटर है। तो स्टार्ट करते हैं urea cycle. Urea cycle paper में फार्म डी के तीन तरह से आ चुका है, तीन तरह से पूछा जा चुक जा चुका है और काफ़ी बार कन्फ्यूजन भी क्रिएट करता है। जिस तरह urea जेनेसिस क्या होता है, तो एक्चुअली में वो urea cycle ही होता है। urea सिंथेसिस या urea फॉर्मेशन वो क्या होता है, urea cycle ही होता है। अब एक तरह सवाल इस तरह आता है कि explain the end product of amino acid metabolism, तो वो भी urea cycle ही है। और ornithine cycle ये मोस्ट इंपॉर्टेंट नेम है और ये क्रिटिकल नेम है, इससे urea cycle भी पूछा जा चुका है। और और what is ornithine cycle, explain it with structures, तो वो urea cycle है। सो अब हम urea cycle स्टार्ट करते हैं। पीछे अगर मैं amino एसिड के metabolism की बात करूँ, यहाँ कार्ड पर भी शो हो रहा होगा, डिस्क्रिप्शन पे भी लिंक होगा और आप biochemistry की प्लेलिस्ट में भी चेक कर सकते हैं, वो मेरा मोस्ट रिसेंट लेक्चर है urea cycle से पहले। Amino acid metabolism की हमने इंट्रोडक्टरी पार्ट में इंट्रोडक्टरी पार्ट में हमने पढ़ा था ट्रांस अमाइनेशन और डी अमाइनेशन। ट्रांस अमाइनेशन में क्या होता है कि एक अमाइनो ग्रुप वो कन्वर्ट हो, वो कन्वर्ट सॉरी कह रहा हूँ, वो ट्रांसफर होता है ऑक्सीजन के पास और ऑक्सीजन ट्रांसफर होता है उस अमाइनो ग्रुप के पास। तो वो अगर एलिनिन है तो वह कन्वर्ट होगा पाइरुवेट में, अगर अल्फा कीटोग्लूटारेट है वो कन्वर्ट होगा सीधा ग्लूटामेट में। ग्लूटामेट अब कहाँ जाता है, ग्लूटामेट हमारा, ये मैंने अब ग्लूटामेट का लिख दिया, ठीक है। ग्लूटामेट की फेट क्या होती है, वो सबसे पहले तो उधर जाएगा, कन्वर्ट होगा एक एंजाइम के साथ liver के अंदर जिसका नाम है ग्लूटामेट डिहाइड्रोजनेज, NADH reduce होगा NADPH में, H2O add होगा और अल्फा कीटा ग्लूटारेट दोबारा बन जाएगा और जो क्रेब्स साइकिल में जाकर वापस से ATP बना देगा, ठीक है। तो ये तो हो गया। अब NH3 कहाँ गया, जो NH3 most toxic form थी, मैंने आपको बताया था, हाइड्रोजन आयन से रिएक्ट करेगा और अमोनियम आयन बना लेगा। अमोनियम स्टेबल आयन है लेकिन अभी भी अभी भी जो है वो टॉक्सिक है, बॉडी ने उसको कन्वर्ट करना है किसी ना किसी लेस टॉक्सिक फॉर्म में। urea टॉक्सिक है लेकिन लेस टॉक्सिक है, तो उसके लिए क्या होगा, फिर ये जो NH4 है ये सीधा liver के माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर चला जाएगा, क्योंकि यहाँ पर हमने ऑक्सीडेटिव रिएक्शंस करवाने हैं और एंजाइम्स भी कुछ ऐसे चाहिए जो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर मौजूद है, तो हम माइटोकॉन्ड्रिया में भेज देंगे। सो जो urea cycle है वो पांच रिएक्शंस पे होता है, जो टू रिएक्शंस हैं उसके माइटोकॉन्ड्रिया में होते हैं और थ्री रिएक्शन जो होते हैं वो साइटोसोल में होते हैं। अभी माइटोकॉन्ड्रिया की बात करें तो माइटोकॉन्ड्रिया में जाते ही वो टू एटीपी मॉलिक्यूल से रिएक्ट करेगा, NH4 react करेगा टू एटीपी मॉलिक्यूल से और टू कार्बोनेट, बाइकार्बोनेट, बाइकार्बोनेट की जगह अगर आप कार्बन डाइऑक्साइड भी लिख दे तो कुछ भी नहीं होता, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा बुक्स में कार्बन डाइऑक्साइड भी लिखा हुआ है। एंजाइम जो यूज, यूज हुआ है इधर वो कार्बामाइल फॉस्फेट सिंथेस, ठीक है, carbamyl phosphate synthase type one, ठीक है, ये एक एलोस्टेरिक रेगुलेटरी एंजाइम है और ये रेगुलेट करता है माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर urea cycle की एक्टिविटी को। अगर ये इनहिबिट हो जाए या प्रोड्यूस ना हो या इसकी कमी हो जाए तो urea cycle यहाँ पर ही स्टॉप हो जाएगा और urea नहीं बनेगा, जिसकी वजह से टॉक्सिसिटी जनरेट होगी, liver डिटॉक्सिफिकेशन का अमल नहीं कर पा रहा होगा और जिसकी वजह से liver डैमेज होना स्टार्ट हो जाएगा, हेपेटोसाइट्स डैमेज होना स्टार्ट हो जाएंगे। सो ये है एक clinical significance of urea cycle और मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पर जो मैंने ग्रीन से शो किया हुआ है कार्बामाइल फॉस्फेट सिंथेज वन या सिंथेटेज वन, ठीक है। तो two A T P, N H four, bicarbonate या कार्बन डाइऑक्साइड मिलकर एक कंपाउंड बनाएंगे जिसका नाम है कार्बामाइल फॉस्फेट। फॉस्फेट की अगर मैं ये बात करूं तो ये है हमारा फॉस्फेट, ठीक है। अब ये फॉस्फेट जो है यहाँ पर माइनस टू चार्ज होता है, ये जो ऑक्सीजन है ये आगे कहाँ जुड़ा होगा, कार्बामाइल एक कंपाउंड से, और कार्बामाइल कंपाउंड क्या है वो मैं आगे जाकर बताऊंगा क्या कंपाउंड है वो। <coughs> सॉरी। अब कार्बामाइल फॉस्फेट क्या होगा, वो सीधा एंटर हो जाएगा urea cycle में। Urea cycle में कार्बामाइल फॉस्फेट जो है वो रिएक्ट करेगा urea cycle के ही प्रीकर्सर से जिसका नाम है ऑर्निथीन। ऑर्निथीन एक एंजाइम वो है, सॉरी amino acid है। ऑर्निथीन, कार्बामाइल फॉस्फेट और ऑर्निथीन ये एक एंजाइम है ओ टी सी, ठीक है। ये आगे चलकर मैं बता दूं कौन सा एंजाइम है। ऑर्निथीन ट्रांस कार्बन अमाइलेस से ये रिएक्ट करेगा, कार्बामाइल फॉस्फेट ऑर्निथीन मिलकर सिट्रुलिन बना लेंगे। सिट्रुलिन भी एक amino acid है और ये amino acid, ये जो रिएक्शन हो रहा है ये सारा रिएक्शन साइटोसोल के अंदर, साइटोसोल के अंदर हो रहा है। सो अब urea cycle के एक्सप्लेनेशन को देखते हैं। तो end product of amino acid metabolism is urea cycle. Ureagenesis occur in hepatocyte. ये मोस्टली हेपेटोसाइट्स के अंदर होता है, हल्का फुल्का ये हार्ट के अंदर भी हो रहा होता है, ठीक है, जब ज़्यादा एक्सरसाइज वगैरह की एक्टिविटी में। सो ये मैंने urea cycle को साइक्लिक फॉर्म में ड्रॉ किया हुआ है। आप चाहे तो इसके अलग अलग स्टेप में रिएक्शन भी लिख सकते हैं, मैं यहाँ स्टेप मेंशन करता जाऊँगा। सो सबसे पहले मैंने यहाँ फर्स्ट स्टेप में क्या किया, कार्बामाइल फॉस्फेट बनाया। जो मैं ब्लैक से यहाँ लिखूंगा ना, इसका मतलब ये कोई ना कोई प्रोडक्ट बन रहा है। जो मैं यहाँ पिंक से लिखूंगा इसका मतलब कोई ना कोई एंजाइम है। और यहाँ जो मैंने हाईलाइटेड फॉर्म किया हुआ है इसका मतलब ये चेन हर एक चीज़ में सेम सेम चल रही है, ठीक है। ये जो ग्रुप है, कार्बन डाइऑक्साइड एन एच फोर से रिएक्ट किया या बाइकार्बोनेट, क्या बना, कार्बामाइल फॉस्फेट, बीच में एक एंजाइम था carbamyl phosphate synthase one. Two A T P generate use हुए, यूटिलाइज हुए, जिसमें टू ए टी पी बन गए और जो फ्री फॉस्फेट एनर्जी है उससे ये फॉस्फेट ग्रुप जुड़ गया। अब क्या होगा, ये फॉस्फेट, ये जो मैंने ये, ये एक लाइन ड्रॉ की है ना, ये, ये इसका मतलब यहाँ यहाँ इससे जो यहाँ यहाँ है ना वो माइटोकॉन्ड्रिया में, और इससे यहाँ यहाँ साइटोसोल के अंदर, ठीक है, इससे यहाँ यहाँ। अब ये जो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर रिएक्शन है, कार्बामाइल फॉस्फेट बन गया, ऑर्निथीन प्रीकर्सर था। ऑर्निथीन जो है अगर मैं उसके स्ट्रक्चर की बात करूँ तो C H two C H two C H two, तीन दफ़ा सी एच टू है, ठीक है, याद करवा रहा हूँ मैं असल में। एन एच थ्री सबसे ऊपर वाले सी एच टू के ऊपर जुड़ा हुआ है ऑन द टॉप, जो सी एच टू है उससे नीचे एक amino acid जुड़ा हुआ है जो ग्लाइसिन है। ग्लाइसिन amino acid सबसे सिंपल होता है, C C H C H C double bond O और N H three. So glycine तीन, सी एच टू और ऊपर एन एच थ्री, ग्लाइसिन तीन सी एच टू ऊपर एन एच थ्री, ग्लाइसिन तीन सी एच टू ऊपर एन एच थ्री, तो ये बन गया ऑर्निथीन। ऑर्निथीन ट्रांस कार्बामाइलेज, यहाँ पर कार्बामाइल फॉस्फेट, ये देखिए कार्बामाइल था, C double bond O N H two, ये एक ग्रुप जुड़ा हुआ है, ठीक है, इस ग्रुप को जोड़ा हुआ है किसके साथ, फॉस्फेट, तो ये मिलकर बन गया कार्बामाइल फॉस्फेट। अब ये जो मैंने ये शो किया हुआ है ना हाईलाइटेड, ये अब हर एक में सेम रहे, रहेगा। और ये आपने अगर, अ, urea का फॉर्मूला पढ़ा हो तो urea N H two C double bond O N H two, तो बस यहाँ एन एच टू की कमी है, बस एन एच टू ने लगना है और वो एक पाथवे है, वो मैं अब बताता चलूँगा। सो ये अब रिएक्ट हुआ, बन गया सिट्रुलिन, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर है। अब सिट्रुलिन जो है वो कहेगा कि, अ, कि मैंने माइटोकॉन्ड्रिया से बाहर निकलना है, क्योंकि ऑर्निथीन ट्रांस कार्बामाइलेज और कार्बामाइल फॉस्फेट सिंथेज ये सिर्फ माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होते हैं, इस वजह से इनका जो रिएक्शन है वो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होता है। लेकिन अब जो आर्जिनिनोसुसिनेट सिंथेज है वो सिर्फ साइटोसोल के अंदर होता है, तो अब सिट्रुलिन जो है वो साइटोसोल के अंदर जाएगा। सिट्रुलिन अब कैसे बनता है मैं बताता हूँ। ये जो हाईलाइटेड फॉर्म है ना, ये यहाँ पर ये जो एन एच थ्री है, यहाँ से दो हाइड्रोजन निकल गए, क्या बचा, एन एच, सिर्फ एन एच बचा। तो ये C double bond O N H two ये जुड़ जाएगा यहाँ पर, C double bond O N H two जुड़ गया एन एच के साथ, सिट्रुलिन दो एच निकल गए, ठीक है। अब ये सिट्रुलिन जाएगा हमारे साइटोसोल के अंदर liver के। अब यहाँ पर जो है साइटोसोल के अंदर एस्पर्टेट मौजूद होगा, एस्पर्टेट रिएक्ट करेगा सिट्रुलिन के साथ और बना देगा आर्जिनिनोसुसिनेट। आर्जिनिनोसुसिनेट किस एंजाइम से बन रहा है, उसका नाम है आर्जिनिनोसुसिनेट सिंथेज, और यहाँ पर A T P A M P में कन्वर्ट होगा, ए डी पी में नहीं ए एम पी में कन्वर्ट होगा। इसका मतलब यहाँ पर दो, दो मतलब कि ए टी पी की एनर्जी यूटिलाइज हो रही है, तो टोटल अभी तक फोर यूटिलाइजेशन ऑफ एटीपी होगी, दो यहाँ पर दो यहाँ पर। <coughs> एस्पर्टेट का फॉर्मूला देखें तो ये एक फॉर्मूला एस्पर्टेट का, ये जो सीधा सीधा एन एच थ्री है यहाँ पर, यहाँ पर इसके यहाँ पर ऑक्सीजन के साथ जुड़ जाएगा, ऑक्सीजन निकल जाएगा और एन एच थ्री यहाँ पर N H C C H यहाँ पर एस्पर्टेट जुड़ गया। तो ये आर्जिनिनोसुसिनेट सीधा सीधा ये पूरा यहाँ पर जुड़ गया, कहाँ पर, सिट्रुलिन के साथ। एक और बात बताता चलूँ, ये जो, ये जो फॉर्मूला है ना, ये पूरे साइकिल में सेम रहेगा, इसके ऊपर बस मॉडिफिकेशन होती रहेगी। मैं आपको दिखाता भी हूँ किस तरह से सेम है। ये देखें फॉर्मूला यहाँ पर भी सेम है, ये सेम फॉर्मूला, ठीक है। ऊपर क्या जुड़ गया, एस्पर्टेट का मॉलिक्यूल, ठीक है। एन एच तो देखें ये था ना, यहाँ पर एस्पर्टेट का मॉलिक्यूल जुड़ गया, ये एस्पर्टेट, तो इसने क्या बना दिया, आर्जिनिनोसुसिनेट। आर्जिनिनोसुसिनेट सिंथेस से बना। अब आर्जिनिनोसुसिनेट क्या करेगा, फ्यूमरेट मॉलिक्यूल को रिलीज करेगा, फ्यूमरेट रिलीज हो गया और उसके रिलीज होने से क्या बना, आर्जिनिन बना। और ये किस एंजाइम की वजह से हो रहा है, आर्जिनिनोसुसिनेज, ठीक है ना। फ्यूमरेट का मॉलिक्यूल जो होता है ये आपने क्रेब्स साइकिल के अंदर भी पढ़ा होगा। फ्यूमरेट अगर मैं बताऊं तो C, C double bond O H double bond H फिर सी डबल बॉन्ड ओ नीचे, मैं आपको इसकी एक्सप्लेनेशन भी बताता हूँ आगे चल के। ये जो आर्जिनिनोसुसिनेट है ये फ्यूमरेट में इसने रिलीज़ कर दिया और बन क्या गया खुद आर्जिनिन। आर्जिनिन जो है ये क्या करेगा, वाटर के साथ रिएक्ट करेगा, आर्जिनेस के साथ रिएक्ट करेगा और क्या बना देगा, urea. ये देखिए मैंने लिखा हुआ ना N H two C double bond, ये देखिए सी एन एच टू, अब यहाँ पर क्या जोड़ना है, C double bond O N H two, double bond यहाँ से ओ आ गया और एन एच टू ये लगा हुआ, तो क्या बन गया, urea, urea बन गया। और ये जो हमने यहाँ पर आर्जिनिन था, जब इसने urea को रिलीज़ किया तो खुद ऑर्निथीन में तब्दील हो गया। तो ये था urea cycle. और कुछ अगर मैं इनमें बताऊं ये फार्मूलाज जिस तरह आर्जिनोसुसिनेट ये कंपाउंड्स के, तो मैं आज इसको जो है ना आगे मैं अगले पेज पे एक्सप्लेन करता हूँ। तो ये मैंने कुछ स्ट्रक्चर्स बनाए हुए हैं, ये जो स्ट्रक्चर्स है ना इससे मैं दिखाना चाह रहा हूँ कि स्ट्रक्चर बनते किस तरह हैं। तो अगर मैं फ्यूमरेट की बात करूँ तो फ्यूमरेट सिंपल है, यहाँ पर एच आ जाएगा, यहाँ पर एच, ये देखिए सिंपल, ये एक सिमेट्रिकल कंपाउंड है, ऊपर सी डबल बॉन्ड ओ, नीचे सी डबल बॉन्ड ओ, ये है फ्यूमरेट, ठीक है, ये मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है फ्यूमरेट। फ्यूमरेट एस्पर्टेट से फ्यूमरेट में तब्दील होना ना, ये एस्पर्टेट है, यहाँ से इसने N H, N H three को रिलीज़ किया, एन एच थ्री को रिलीज़ किया और यहाँ से एक हाइड्रोजन को, मतलब कि एन एच फोर रिलीज़ हो गया और क्या बन गया, फ्यूमरेट। इसी तरह ये एक कंपाउंड है कार्बामाइल फॉस्फेट, कार्बामाइल फॉस्फेट ने तब्दील होना है किसमें, हमने क्या बताया था वो ऑर्निथीन से मिलता है, और ये है ऑर्निथीन। ऑर्निथीन को मैंने C H two C H two C H two, ये इस तरह होते हैं ना ऑर्निथीन, तो मैंने लिख दिया सी एच टू थ्री, ये इस तरह भी लिख सकते हो। तो ये एक थोड़ी सी एक्सप्लेनेशन थी किस तरह आपने कंपाउंड्स बनाने हैं अपने urea cycle में। सो एक बार मैं समराइज़ कर लूँ urea cycle को एक बार दोबारा से। सबसे पहले क्या होगा, carbon dioxide N H four react करेंगे, कार्बामाइल फॉस्फेट बनाएंगे, कार्बामाइल फॉस्फेट सिंथेसिस वन से, कार्बामाइल फॉस्फेट ऑर्निथीन से मिलेगा, ऑर्निथीन ट्रांस कार्बामाइलेज सिट्रोलिन बनाएंगे, सिट्रोलिन साइटोसोल के अंदर एस्पर्टेट से रिएक्ट करेगा, two A M P A T P A M P में कन्वर्ट होंगे और आर्जिनिनोसुसिनेट बनेगा आर्जिनिनोसुसिनेट सिंथेस से। आर्जिनिनोसुसिनेट जो है आर्जिनिन में तब्दील होगा, जो एंजाइम है आर्जी आर्जिनिनोसुसिनेज है, आर्जिनोसुसिनेज है। अब फ्यूमरेट रिलीज हो गया और उसके रिलीज होने से आर्जिनिन बन गया। आर्जिनिन क्या करेगा, वाटर के साथ रिएक्ट करके ऑक्सीजन ग्रुप को गेन करेगा, N H two N H two O which is urea, urea हमने बना दिया और urea या excrete हो जाएगा थ्रू urine के जरिए, ठीक है। आर्जिनेज ये एंजाइम है जो इसको ऑर्निथीन में कन्वर्ट करेगा, ऑर्निथीन दोबारा से कार्बामाइल फॉस्फेट से रिएक्ट करके सिट्रुलिन बना देगा। तो ये एक साइक्लिक pathway है और ये हेपेटा सॉरी liver सेल हेपेटोसाइट्स के अंदर ये हर वक्त हो रहा होता है। Urea cycle बहुत इंपॉर्टेंट है बॉडी के अंदर, अगर ना हो तो urea और एन एच थ्री अकुमुलेट हो जाए liver के अंदर और हेपेटोसाइट्स को डैमेज करते रहें। तो I hope urea cycle आपको समझ आ गई होगी, अगर नहीं भी समझ में आया तो आपने कमेंट में ज़रूर पूछना है। जज़ाकल्लाह।